हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का 2023-24 के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि English में आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या syllabus होने वाला है, क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है और आप लोग इतने कम समय में बिल्कुल नाइन्थ मंथ में आप लोग कैसे अपने कोर्स को कंप्लीट कर पाओगे। तो बिल्कुल इस वीडियो में बने रहिए शुरू से लेकर अंत तक। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके अपने इस चैनल पर तैयारी भी कराई जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। देखिए, सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि क्लास टेंथ का जो एग्जाम है आप लोगों का टारगेट है आप लोगों का 2023-24 यानी कि फाइनल एग्जाम का, ठीक है। टॉपिक है हमारा कि अंग्रेजी कैसे पढ़ें, यानी English आप लोग कैसे पढ़ेंगे, क्या English में पूछा जाता है, सभी कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो एंड शेयर कर दो सभी दोस्तों के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए आप लोगों को जो English में आएगा ना वो पैसेज आएगा, ठीक है। ये पैसेज है, ठीक है। पैसेज क्या होता है, एक स्टोरी टाइप का आपको दिया जाएगा, उससे ही आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोग ज़्यादा माइंड नहीं करना है, इसको ज़्यादा आप लोग टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। इसके लिए क्या करना होगा, आपको कुछ वर्ड मीनिंग्स वगैरह जो है आप लोगों को, अ, जो है पढ़ के जाना होगा, ठीक है। और वर्ड मीनिंग्स में क्या करना है, ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, कम से कम टेन वर्ड्स जो होता है ना, टेन वर्ड्स पर डे जो है आप लोगों को विथ मीनिंग आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो आप लोग क्या करोगे कि टेन वर्ड्स, ठीक है, ten words per day, ten words per day आप लोग क्या करना है, पढ़ाई करनी है, यानी उसको अच्छे से रट लेना है। इसके बाद आता है हमारा ग्रामर का पोर्शन, ठीक है। ग्रामर के पोर्शन में देखिए क्या-क्या पूछा जाएगा आपसे। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा टेंस, उसके बाद पूछा जाएगा मॉडल्स, उसके बाद non finite clause, subject verb concert, sentence connector and transformation of sentence, ठीक है। तो कुल मिलाकर आप लोगों को ग्रामर में सेवन टॉपिक को पढ़ना है। कितना पढ़ना है बाबू? सेवन टॉपिक को पढ़ना है, ठीक है। सात टॉपिक है, याद रखिएगा, सात टॉपिक है। आपको करना क्या है यहाँ पे ध्यान देना है। आपको हर एक टॉपिक जैसे टेंस है, मॉडल्स है, नॉन फिनिट्स क्लाउजेज है, सब्जेक्ट वर्ब कंसर्ट है, सेंटेंस कनेक्टर है और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस है। तो सेवन टॉपिक को आप लोग कैसे पढ़ोगे देख लो। आप लोगों को वन टॉपिक को फिफ्टीन डेज में कंप्लीट करना है। वन टॉपिक को फिफ्टीन डेज में कंप्लीट करना है, यानी आप लोग अगर देखोगे तो टेंस आपको पंद्रह दिन में कंप्लीट करना है। काफ़ी समय है एक टॉपिक को ख़त्म करने के लिए, पंद्रह दिन काफ़ी होता है, ठीक है। तो आप लोग टेंसेस को पंद्रह दिन में ख़त्म कर लो, मॉडल्स को पंद्रह दिन में ख़त्म करो, नॉन फिनिट्स को पंद्रह दिन में ख़त्म करो, ठीक है। यानी एक को अगर आप पंद्रह दिन में ख़त्म करोगे तो आपको लग जाएगा सेवन को, ठीक है। तो सेवन टॉपिक को पंद्रह दिन में ख़त्म करने में आपको लग जाएगा एक सौ पाँच डेज, ठीक है, जो होता है आपका थ्री पॉइंट फाइव मंथ। अगर किसी कारणवश, अगर किसी कारणवश आपका ये छूट जाता है, ठीक है, कोई टॉपिक छूट जाता है या फिर आप बीमार पड़ जाते हो या नहीं तो आप कहीं चले जाते हो, तो फोर मंथ्स काफ़ी है। फोर मंथ्स में आपका ग्रामर का जो पोर्शन है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। यानी हर एक टॉपिक को आपको क्या करना होगा, पंद्रह पंद्रह दिन में डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब आते हैं अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक जो है हमारा लेटर राइटिंग से आता है। तीसरा पॉइंट है हमारा लेटर राइटिंग। लेटर राइटिंग में देखिए क्या करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल है, बहुत ही इजी आपको बता देते हैं। लेटर राइटिंग में क्या करना है, देखो एक लेटर, ठीक है, एक लेटर आपको फिफ्टीन डेज में तैयार करना है, यानी पंद्रह दिन में आपको एक लेटर की तैयारी करनी है, ठीक है। अगर आप इसको इस तरह करोगे तो टोटल नाइन्थ मंथ में, टोटल नाइन्थ मंथ में आपको अट्ठारह लेटर याद हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नाइन्थ मंथ में टोटल अट्ठारह लेटर याद हो जाएगा। और यकीन जानिए अट्ठारह लेटर आपके बुक में भी नहीं होगा। अट्ठारह लेटर आप जो भी बुक खरीदोगे ना कंपटीशन की तैयारी, मतलब कि एग्जाम की तैयारी के लिए, तो उसमें आप लोगों का उसमें भी नहीं होगा अठारह लेटर। तो आप समझ पा रहे हो कि आप लोगों का लेटर अगर आप पंद्रह दिन में एक लेटर आप कंप्लीट करते हो, अगर आप एक दिन में एक लाइन भी अगर आप पढ़ोगे ना, एक दिन में एक लाइन भी, तो पंद्रह दिन में आपका पंद्रह लाइन होता है। और या और पंद्रह, आप लोगों को पता है कि पंद्रह लाइन का लेटर नहीं होता है, पंद्रह लाइन का लेटर नहीं होता, उससे छोटा ही होता है। तो कितना आसान है ये, ठीक है। लेकिन हम लोग पढ़ते नहीं हैं, हम लोग मेहनत करते नहीं हैं, इसलिए हम लोग पीछे रह जाते हैं और एग्जाम के समय में बोलते हैं कि मेरा English ki taiyari नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल ईजी वे में हमने आपके लिए बना दिया है रूटीन। इसी रूटीन को आप लोगों को फॉलोइंग, फॉलो करना है। और देखिए यहाँ पे लेटर राइटिंग हमने समझा दिया आपको कि पंद्रह दिन में एक लेटर को आपको कंप्लीट करना है और ये आपका जो है नाइन्थ मंथ में आपका अट्ठारह लेटर कंप्लीट होने का चांसेस है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हम पैराग्राफ की बात करें जो एसे वगैरह होता है, इसको भी आपको एक पैराग्राफ को पंद्रह दिन में कंप्लीट करना है। इसमें भी आपको अट्ठारह पैराग्राफ जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि नाइन्थ मंथ में आपका अट्ठारह पैराग्राफ भी कंप्लीट होने के चांसेस हैं। अब हम आपको बता दें कि पंद्रह लाइन का कोई भी पैराग्राफ नहीं होता है। अगर आप, अ, ध्यान दोगे अपने, अ, नोट्स में या फिर अपने बुक्स में या कोई भी टुडे वगैरह जो आती है मार्केट में, अगर आप देखोगे तो सबसे पहली बात अट्ठारह पैराग्राफ मायने रखता है अपने आप में कि अठारह पैराग्राफ अगर आप याद करोगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, तो मुझे लगता है कि सब वहीं से आपका एग्जाम में आ जाएगा। दूसरी बात है कि अगर आप एक दिन में एक लाइन भी याद करते हो तो पंद्रह दिन में पंद्रह लाइन होता है, जबकि पंद्रह लाइन का पैराग्राफ नहीं होता है, पंद्रह लाइन का पैराग्राफ नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल आसानी से इसको याद कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे प्रोज, ठीक है, एंड पोएट्री, ठीक है। तो दो होता, दो तरह का होता है क्वेश्चन आंसर में। पहला होता है आपका प्रोज यानी कि कविता से क्वेश्चन आंसर, दूसरा होता है पोएट्री यानी कि पोएट्री से क्वेश्चन आंसर। तो यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे आप लोगों का सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव दोनों पूछा जाता है। एक होता है सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो दो तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, एक होता है सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव।
अब देखिए ऑब्जेक्टिव में आपको क्या करना है, ठीक है, ध्यान देना है आपको ये। फिर इसमें भी आप लोगों का वही चीज़ हो जाएगा, सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव, ठीक है, दोनों में आपका सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। अब इसके लिए हम आपको बता देते हैं क्वेश्चन आंसर का जो स्ट्रेटजी आप लोगों का होने वाला है। दस ऑब्जेक्टिव, अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे तो दस ऑब्जेक्टिव पर डे आपको करना है, ठीक है, दस ऑब्जेक्टिव आपको पर डे करना है, यानी महीने में आपका जो ऑब्जेक्टिव हो जाएगा वो हो जाएगा तीन सौ। और अगर हम नौ महीने की बात करें तो सत्ताईस सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। यकीन जानिए सत्ताईस सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके बुक में भी नहीं होगा, सत्ताईस सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके बुक में भी नहीं होगा, यानी कि उससे पहले ही आप अपने कोर्स को कंप्लीट करने वाले हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आप सब्जेक्टिव की अगर हम बात करें, ठीक है, अगर हम सब्जेक्टिव की बात करें तो सब्जेक्टिव थोड़ा सा टफ हो जाता है, तो आपको क्या करना है, एक क्वेश्चन पर डे आपको याद करना है सब्जेक्टिव में, वन क्वेश्चन, क्योंकि भाई सिर्फ इंग्लिश तो आपको पढ़ना नहीं है, इसके साथ साथ बहुत सारा है, साइंस है, सोशल साइंस है, आ, हिंदी है, उसके बाद आपका संस्कृत होगा, मैथ होगा, इन सभी को पढ़ना पड़ता है। तो इसीलिए आप लोग को ओनली फॉर एक क्वेश्चन पर डे आपको याद करनी है। तो जब आप एक क्वेश्चन पर डे याद करोगे ना तो महीने में आपको तीस क्वेश्चन याद हो जाएगा सब्जेक्टिव में। अगर आप तीन, नौ महीने की बात करोगे तो दो सौ सत्तर क्वेश्चन, आपको पता है दो सौ सत्तर क्वेश्चन कितना मायने रखता है, यहाँ से आपको एग्जाम में क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। याद रखिएगा ये सभी जो क्वेश्चन है ये सभी हम आपको बताएंगे कि कहाँ से कौन से क्वेश्चन को याद करना है, सभी कुछ आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको होमवर्क दिया जाएगा प्रत्येक वीक का, ठीक है। अगर आप सहमत हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हाँ मुझे चाहिए इस तरह का एपिसोड। मैंने सोचा है कि आप लोगों के लिए एक एपिसोड लाया जाए जिसमें आप लोगों के लिए सेवन डेज़ का टारगेट दिया जाए कि इस सप्ताह आपको क्या-क्या पढ़नी है, ठीक है, पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है ना। आपको जी जान लगा देना है, चाहे आप वो नोट्स ट्यूशन से लेकर आओ, चाहे आप वो नोट्स आप यूट्यूब से आ, लेकर आओ, या आप मार्केट के बुक खरीद कर लाओ, कहीं से भी लाओ, लेकिन आपको वो सेवन डेज़ में आपको कंप्लीट करना होगा। एक टास्क मिलेगा आपको, सेवन डे टास्क आपको दिया जाएगा, उसको आप लोगों को करना होगा। उसके बाद मैं प्रत्येक संडे को आप लोगों के लिए टेस्ट ऑर्गेनाइज करूंगा उसी टॉपिक से, ठीक है। अगर आप लोगों को इस तरह का वीडियोस चाहिए, अगर आप लोगों को इस तरह का एपिसोड चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताइए कि हाँ मुझे इस तरह का एपिसोड चाहिए। ज़्यादा अगर कमेंट आएगा तो फिर मैं जो है आप लोगों के लिए इस तरह के एपिसोड के बारे में सोचूंगा। और आप जो है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, अपने WhatsApp group से जरूर ज्वाइन जुड़ जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.